देखिए सबसे पहले मेरे फोन पे अभी एक क्लिप है जिसमें नरेंद्र मोदी जी डेली को रेप कैपिटल कहला रहे हैं उसको मैं ट्विटर पे डाल दूँगा पूरा देश उसको देख सकता है दूसरी बात में मुद्धा आज जो BJP ने और नरेंद्र मोदी ने और अमित शाह ने नौर्थ इस्ट को जलाया है में मुद्धा वो है अब ध्यान उस मुद्धे से हटाने के लिए नरेंद्र मोदी जी और BJP मेरे उपर ये बोल रहे हैं मैं यहां सपश्क कह देता हूँ, मैंने क्या बोला, मैं रिपीट कर देता हूँ, मैंने बोला कि नरेंद्र मोधी ने कहा था कि मेक इन इंडिया होगा, हमने सोचा कि अगबारों में मेक इन इंडिया, मेक इन इंडिया, मेक इन इंडिया दिखाई देगा, मगर आज जब हम अकबार खोलते हैं हमें सब जगे रेप इंडिया दिखाई देता है कोई भी स्टेट नहीं है जहां बीजेपी राज कर रही है और दिन भर वहाँ पे महिलाओं पर बलतकार नहीं हो गया उन्नाओं में बीजेपी के मले ने महिला का रेप किया है बीजेपी के मले ने लड़की के गाड़ी पर एकसिडंट करवाया गया नरेंद्र मोधी ने एक शब नहीं कहा कोई कारवाई नहीं देखिए हुआ कि हुआ क्या है नरेंद्र मोधी जी हिंसा का प्रयोग करते हैं हिंसा फैलाते हैं और आज पूरे हिंदुस्तान में हिंसा है महिलाओं पे इंसा हो रही है नौर्थीस में हिंसा हो रही है कश्मीर में हिंसा हो रही है पूरे देश में हिंसा है और जो हमारी स्ट्रेंथ थी सबसे बड़ी स्ट यौरप में हिंदुस्तान की बात ही नहीं हो रही है और जब बात होती है एकॉनुमी की बात नहीं होती है अत्याचार, बिविजिन, हिंसा इन चीज़ों की बात होती है जो हमारा रेप्यूटेशन था वो पूरा पूरा उड़ा दिया है ये बाते मैंने कल अपनी स्पीच में कही नरेंद्र मोदी जी को ये भी जवाब देना है मेलाओं की बात तो है मगर ये भी जवाब देना है कि इंदुस्तान की जो एकॉनुमी थी उसको उन्होंने नश्ट क्यूं किया ये भी जवाब देना है कि इंदुस्तान के युवा जिनके पास रोजगार था उनसे नरेंद्र मोदी ने रोजगार क्यों चीना